दोस्तों नमस्कार। क्या है आपका औजार सिकुड़ता जा रहा है? तो इसका क्या उपचार है, क्या इलाज है? दोस्तों बहुत सारे व्यूअर्स ने कमेंट करके पूछेंगे, डॉक्टर साहब मेरे औजार सिकुड़ता जा रहा है, अब सिकुड़न आता जा रहा है, पहले जैसा तनाव नहीं आता है अब, तो इसका क्या इलाज है थोड़ा बताएँ। तो मैं दोस्तों आप लोगों का सारी बातें बताऊंगा, आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेंगे तभी सारी बातें समझ पाएंगे। बहुत यूजफुल वीडियो है। और दोस्तों नए व्यूअर्स रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। दोस्तों इतना अच्छी अच्छी बातें आप लोगों को समझाता हूँ जो आप लोगों के लिए उपयोगी है। आप लोग पहले रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करें चैनल को, फिर वीडियो का आनंद ले। दोस्तों मैं हूँ Dr Prahalad Prasad, general physician. दोस्तों बहुत से लोग कमेंट करके पूछते रहते हैं पचास तरह की बातें। दोस्तों मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं दो दो अस्पतालों में प्राइवेट जॉब करता हूँ, पार्ट टाइम जॉब करता हूँ। मुझे मेरे पास समय का बहुत ही अभाव, इसीलिए वीडियो बना करके आजकल जवाब दे रहा हूँ लोगों को मैं। आप लोग कोई दिक्कत हो तो कमेंट करें, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। <clears throat> दोस्तों अगर आपका औजार सिकुड़ता जा रहा है या उसमें सिकुड़न महसूस होता जा रहा है, पहले से तनाव नहीं आता, तो दोस्तों बिल्कुल आसान सा नुस्खा है, गारंटी है, फ़ायदा होगा। थोड़ा टाइम लग सकता है, हफ्ता दिन, लेकिन आपको बढ़िया रिजल्ट आएगा। ना इसका कोई साइड इफेक्ट है, ना कोई साइड नुकसान है, कोई तरह नुकसान भी नहीं है, बल्कि केवल फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे आपको। आप क्या करें, प्योर सरसों का तेल, खांटी प्योर तेल होना चाहिए, उसमें मिक्स वगैरह कोई तेल नहीं होगा, नहीं तो आपको नुकसान करेगा वो। इसीलिए प्योर सरसों का तेल होना चाहिए। सरसों का तेल अगर क्या में सौ एम एल हो या पचास एम एल हो, और शीशे की बोतल में, यानी शीशे की शीशी होनी चाहिए, चाहे शीशे की बोतल हो छोटा, उसमें तेल को डाल करके उसमें कुछ नहीं डालना है, और उसको सूर्य की रोशनी में कम से कम दस से पंद्रह दिन तक डेली हीट करना है उसको सूर्य की रोशनी में। ऐसे रखे जाए सूर्य की रोशनी बोतल के ऊपर पड़े, शाम को उतार लेना है, सूर्यास्त से पहले इसको उतार लेना है, फिर डेली रखना है, यानी कम से कम पंद्रह दिन इसको धूप में रखना है, सूर्य की रोशनी में तपाना है इस तेल को। फिर आपकी दवा तैयार है। डेली दो बूंद आपको शीशन में लगाना है, आगे का अगर भाग छोड़ करके थोड़ा मालिश कर जितना शीशन में समा जाए तेल। इसको नियमित करेंगे, आप देखेंगे बहुत ही फ़र्क महसूस करेंगे, गारंटी है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। क्योंकि तमाम जो दवाइयाँ आती हैं अंग्रेजी में या आयुर्वेद में, क्रीम आते हैं, तेल आते हैं, वो सब नुकसान करते हैं। अंत में जाकर के आप उसके आदी बन जाते हैं। इसका आदी नहीं बनोगे, बल्कि ये कुदरती चीज़ है, आयुर्वेदिक इलाज है, ट्रीटमेंट है, बहुत ही फ़ायदा करेगा, समझ गए, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप लोग इसको आजमाएँ और फ़ायदा उठाएं। चलिए, जय हिंद, जय भारत।